सो व्हाट्सअप गाइज, उस टाइप की वीडियो को एडिट करने के लिए आपको vita app की ज़रूरत पड़ने वाली है और आप इस ऐप को ना प्ले स्टोर से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मैं सिंपल से यहां से इसे ओपन कर लेता हूं और आप लोग भी ओपन कर लीजिएगा। और जैसे ही vita app ओपन होगा ना तो आप लोगों के सामने कुछ इस टाइप की इंटरफेस देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले वीडियो के शुरू में ही आपका भाई एक बात बता दे कि इस वीडियो के अंदर आपका भाई जो भी जानकारी दिया है वो बिल्कुल जेन्युइन जानकारी दिया है और एक एक स्टेप बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है। तो वीडियो को कहीं पर भी आप स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आप उस टाइप की वीडियो को एडिट नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर गाइस क्लिक करना होगा और न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों के सामने कुछ इस टाइप की इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे वीडियो वाले सेक्शन में ना आपकी सारी वीडियो आ जाएंगी और यहाँ पे इमेज वाले सेक्शन में सारा इमेज आ जाएगा आपकी फोन की। तो हम लोग वीडियो वाले सेक्शन में आके और जिस भी वीडियो को आपको एडिट करना होगा उसे आप लोग ऐसे सेलेक्ट करके और नीचे साइड में यहाँ पे एक तीर का आइकन मिलेगा तो इस पर हम लोग क्लिक कर देंगे और तीर के आइकन पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका वीडियो ना vita app के टाइमलाइन पे आ जाएगा। तो अब ये हम लोग का वीडियो ना एडिटिंग के लिए तैयार हो चुका है। तो अब आप वीडियो को अच्छे तरीके से देखिएगा। तो सबसे पहले गाइस हम लोग क्या करेंगे ना, अपने वीडियो वाले लेयर पे हम लोग क्लिक करेंगे और इस पे क्लिक कर लेने के बाद इसकी वॉल्यूम वाले ऑप्शंस पे हम लोग चले जाएंगे और जाने के बाद इसकी वॉल्यूम को हम लोग 0% करके और राइट क्लिक कर लेंगे और राइट क्लिक करते ही हम लोग का केवल वीडियो अब यहाँ पे बचा है। अगर ये वीडियो हमने ना स्लोमो में शूट किया है तो अगर आप अपने वीडियो को स्लोमो में शूट कर सकते हैं तो आप कर लीजिएगा, अगर नहीं किया है तो वो भी आपका भाई बताने वाला है कि कैसे आप अपनी वीडियो को स्लो एंड फास्ट मोशन में कन्वर्ट करेंगे, साथ ही ब्लर इफेक्ट को ऐड करेंगे और बहुत सारे इफेक्ट को भी ऐड करना आपका भाई बताने वाला है। तो वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम लोग इसकी एक्स्ट्रा पार्ट को हम लोग काटने वाले, तो मैं वीडियो को यहाँ पे चलाता हूँ। देख सकते हैं गाइस यहाँ तो हम लोग का ठीक है यहाँ तक, और लास्ट में हम लोग को जहाँ तक रखना अपनी वीडियो को वहाँ तक हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हमको काटना अपनी वीडियो को। तो हम लोग सिंपल से क्या करेंगे ना, अपने वीडियो वाले लेयर पे आप क्लिक कर लीजिएगा और करने के बाद यहाँ पे स्प्लिट के आइकन पे क्लिक करके और जिस भी पार्ट को आपको डिलीट करना होगा उसे आप सिलेक्ट करके ऐसे स्क्रॉल कीजिएगा नीचे साइड में और डिलीट के आइकन पे क्लिक करके इसे डिलीट कर दीजिएगा। केवल गाइज अब हम लोग का ना यहाँ पे वीडियो बचा है तो मैं वीडियो को चला के दिखाता हूँ कि कैसा आपका वीडियो है यहाँ पे। तो देख सकते हैं गाइज हम लोग का वीडियो ये स्लोमो में है। अगर आप ये चाहते हैं गाइज ना कि आपका वीडियो अगर स्लोमो में नहीं है उसे स्लोमो में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये आपका भाई बता देता है सबसे पहले, नहीं तो काफ़ी सारे भाई ना वीडियो को स्लोमो नहीं करेंगे और वीडियो देखने में अनप्रोफेशनल लगेगा। तो वीडियो को स्लोमो में करने के लिए आपको सिंपल से क्या करना होगा, आपको अपने वीडियो वाले लेयर पर क्लिक करना होगा और करने के बाद सिंपल से आपको जहां से अपनी वीडियो के अंदर स्लोमो को डालना है वहां पर आप यहाँ टाइमलाइन पे व्हाइट वाला पार्ट है ना वहां पर लेकर चले आइएगा। स्प्लिट वाले आइकन पे आप क्लिक कर दीजिएगा और कर लेने के बाद ऐसे आप आगे आ जाइएगा। थोड़ा सा आगे आ जाने के बाद ऐसे आप दोनों फिंगर से पकड़ के इसे थोड़ा बड़ा कर लीजिएगा जूम, और थोड़ा सा आके आके अगेन आपको स्प्लिट कर देना होगा। और जिस भी पार्ट को आप लोगों ने ये छोटा वाला जो पार्ट बचा है ना स्प्लिट वाला, इसे हम लोग यहाँ से ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग का ये वाला पार्ट सेलेक्ट हो चुका है। तो नीचे साइड में आप ना देखने को मिलेगा स्पीड का एक ऑप्शन, तो स्पीड के आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ से अपनी वीडियो को ना ऐसे स्लोमो में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप माइनस साइड में रखिएगा, यहाँ पे 0.5x मैंने रख दिया है। फिलहाल मेरी वीडियो स्लोमो है तो मैं स्लोमो में कन्वर्ट नहीं करना चाहता हूँ। और इसे अगर आप ना फास्ट करना चाहते हैं तो ऐसे ही फास्ट भी आप अपने वीडियो को कर सकते हैं, इस साइड में बढ़ा दीजिएगा। तो ऐसे करके आप अपने वीडियो को स्लो एंड फास्ट मोशन में गाइड कन्वर्ट कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी स्लोमो में अपनी वीडियो को शूट किया है तो मैं ये कोई भी काम करने वाला नहीं हूँ। मैं यहाँ पे जीरो कर देता हूँ इसे यहाँ पे करके, और मैं सिंपल से यहाँ से कट क्लिक कर दूंगा। और कट क्लिक कर लेने के बाद मैं यहाँ पे अंडो करके ना इसे मैं पूरा वो कर लेता हूँ, पूरा हटा लेता हूँ। और हटा लेने के बाद मैं अब आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे आप अपनी वीडियो में ना ब्लर इफेक्ट को ऐड करेंगे। साथ ही गाइस आप जो इफेक्ट ट्रांजैक्शन होता है ना वो सारी चीज़ें आपको भाई ऐड करना बताने वाला है। तो उसके लिए आपको यहाँ से बैक आ जाना होगा और बैक आने के बाद आप लोगों के सामने नीचे साइड में ना बहुत सारे ऑप्शंस नजर आएंगे। तो आपको सिंपली क्या करना होगा गाइस, यहाँ पे इफेक्ट के आइकन पे क्लिक करना होगा। और इफेक्ट के आइकन पे क्लिक कर लेने के बाद आप लोगों के सामने दो ऑप्शंस यहाँ पे नजर आएंगे, एक इफेक्ट का, एक फेस इफेक्ट का। तो हम लोग इफेक्ट वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे ना आप अपने मोबाइल डाटा को ऑन रखिएगा तभी आप ये प्रोसेस कर पाएंगे। अगर वीडियो को स्किप कर देते हैं तो आप एक भी प्रोसेस को नहीं कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पे स्लाइड करना होगा और ऐसे स्लाइड करके आप आइएगा, थोड़ा सा आगे आएंगे तो यहाँ पे एक ना ब्लिंक का ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ पे गाइस देख सकते हैं। तो ब्लिंक वाले पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो अगर आप पहली बार इस ऐप को ओपन कर रहे हैं तो ये थोड़ा सा लोड होने में टाइम लगता है। तो ब्लिंक वाले में आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे ना हालो ब्लर का एक ऑप्शन मिलेगा, तो हालो ब्लर पे आप क्लिक कर लीजिएगा। और कर लेने के बाद आपका वीडियो में ना कुछ इस टाइप से ब्लर इफेक्ट ऐड हो जाएगा। तो गाइज ये अभी हम लोग ना और ज्यादा इसे डार्क करने वाले थे, इस पे ना एडजस्ट पे हम लोग क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे मैंने इसकी फिल्टर को आपका ज्यादा होगा तो इसे आप जीरो कर लीजिएगा और इसे स्पीड को बढ़ा के हम लोग यहाँ पे ना इतना कर लेंगे 1 के करीब। और कर लेने के बाद यहाँ पे इस पे हम लोग क्लिक कर देंगे और आप लोगों को यहाँ से राइट क्लिक करना होगा। और अगेन गाइज आपको यहाँ से हट जाना होगा। ऐसे आपको अपने वीडियो पे क्लिक करके हट जाने के बाद अगेन आप ना यहाँ पे वीडियो को देखते रहिएगा कैसे इसे बड़ा करना। आप लोगों को अगेन क्या करना हो, इफेक्ट के आइकन पे जाना होगा और ऐसे स्क्रॉल करके गाइज आपको अगेन ना यहीं पे ब्लिंक वाले पे क्लिक करके होलो ब्लर को आपको सिलेक्ट कर लेना होगा और यहाँ से राइट क्लिक कर लीजिएगा। और राइट क्लिक करते ही मैं आप लोगों को चला के दिखाता हूँ कि कैसा आप लोगों का ब्लर यहाँ पे लगा। बहुत ही खतरनाक ब्लर है गाइज, ऐसे सारे लोग लगाते हैं लेकिन आपको कोई अच्छे तरीके से नहीं बताता है। तो इसके लिए आप ना अपने भाई की वीडियो को लाइक करके चैनल पर ना तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपका भाई बहुत ही जेन्युइन जानकारी आप लोगों को बताया है। मैं यहाँ पे वीडियो को चला के दिखाता हूँ कि कैसा हम लोग का वीडियो बना है।
देख सकते हैं गाइस काफी औसम से हम लोग का यहाँ पे वीडियो बन चुका है। अभी हम लोग म्यूजिक भी ऐड करने वाले हैं, साथ ही इसमें इफेक्ट को भी ऐड करने वाले हैं। तो गाइस इतना काम तो हम लोग का हो चुका है। तो मैं यहाँ से बैक आ जाऊंगा और बैक आने के बाद सबसे पहले मैं यहाँ पे म्यूजिक को ऐड कर लेता हूँ और इस म्यूजिक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके ईजिली इस म्यूजिक को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐड म्यूजिक के आइकन पर मैं क्लिक कर लूंगा, यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे आप लोग को क्या करना होगा, म्यूजिक वाले आइकन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे मैं वीडियो वाले में आके और यहाँ से मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ एक वीडियो को और इसी वीडियो को मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके और थोड़ा सा ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है, हम लोग का म्यूजिक यहाँ पे आ जाएगा। तो इस वाले म्यूजिक को मैं यहाँ से ले लेता हूँ और म्यूजिक को मैंने ले लिया है गाइज। अब मैं म्यूजिक को ऐसे आगे लेकर आऊँगा, देखूंगा कि कहाँ पे बीट है, वहीं पे हम लोग को इफेक्ट को लगाना है। तो मैं वीडियो को ऐसे चलाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं। मैं म्यूजिक को कहीं कहीं पे ऑफ कर दूंगा, नहीं तो क्लेम आ जाएगी वीडियो पे। देख सकते हैं गाइज यहाँ पे। तो यहाँ पे आने के बाद सिंपल से आप लोगों को अपने वीडियो वाले लेयर पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे स्प्लिट कर देना होगा। Then दोस्तों आगे वाला जो पार्ट है ना उसे आप ऐसे सेलेक्ट ही रहने दीजिएगा, आप लोगों को सिंपल से कुछ भी नहीं करना होगा। आपको नीचे साइड में ऐसा स्क्रॉल कीजिएगा ना तो यहाँ पे एनिमेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। फिर ना फ्रेम इन वाले पे क्लिक करके यहाँ पे मैं किसी एक को लगा लेता हूँ। थोड़ा सा ये डाउनलोड होने में टाइम लगता है गाइज यहाँ पे। तो लीजिए गाइस यहाँ पे मैं राइट क्लिक कर देता हूँ। अब आप वीडियो को चला के देखिएगा कि आपकी वीडियो किस क्वालिटी में आ जाएगी। तो मैं वीडियो को यहाँ पे चला लेता हूँ।
लगा जुदा जैसे होने लगा।
तो गाइस ऐसे आपका वीडियो हो जाएगा। थोड़ा सा हम लोग ब्लर को और ज़्यादा हार्ड करने वाले हैं, तो उसके लिए मैं यहाँ से बैक आ जाऊंगा और अगेन आप लोगों को बैक आना होगा और अगेन बैक आके आप लोगों को क्या करना होगा ना, इफेक्ट पे जाके और इस वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करके इसे थोड़ा सा आप लोगों को आगे कर लेना होगा और इसे भी आप लोगों को सिलेक्ट करके इसे भी आप लोगों को ऐसे बढ़ा लेना होगा और बढ़ा लेने के बाद अब वीडियो आप लोगों की फाइनल एडिट यहाँ पे हो जाएगी। तो गाइज ऐसे आप करके आप अपने वीडियो को बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हैं। आपका भाई एक एक स्टेप बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा दिया है। तो आप लोगों को ना इस वीडियो को अगर फुल HD में सेव करना है तो यहाँ पे 1080p पे आप क्लिक करके यहाँ से वीडियो की क्वालिटी 4K में भी कर सकते हैं और FPS को 60 में। मैं यहाँ पे 1080p पे सेव करता हूँ। एक्सपोर्ट वाले आइकन पे मैं क्लिक कर दूंगा और हम लोग का ये वीडियो गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा। तो I hope guys आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो thanks for watching guys.